भगवान से आप क्या मांगते है इस कहानी को पढ़ कर आपकी सोच बदल जाएगी एक बार एक नगर की राजा के यहां पूत्तर पैदा हुआ इस खुशी में राजा ने पूरी नगर में घोशना करवा दी कि कल पूरी जनता के लिए राज दरबार खोल दिया जाएगा जो व्यक्ति सुबह आकर सबसे पहले जिस चिज को हाथ लगाएगा वो उसी की हो जाएगी पूरी राज्ये में खुशी का महुल चा गया सारे लोग खुशी से फूले ना समा रहे थे कोई कह रहा था कि मैं तो सोने की कलस पर हाथ लगाऊंगा किसी को गोडो का सोक था तो वो बोल रहा था गोडो को हाथ लगाऊंगा इसी तरह सारे लोग रात भर यही सोचते रहे कि सुबह वो किस किस चीज को सबसे पहले हाथ लगाएगे सुभे जैसे ही दर्बार खुला, सारे लोगों का राजा ने राज दर्बार में स्वागत किया जैसे ही सब को अंदर आने का मंत्रन दिया, सभी लोग राज महल में रखे कीमती चीजों पर छपट पड़े सब के मन में डर था कि कोई दूसरा पहले आके उनकी पसंद दीदा चीजों को हाथ ना लगा दे कुछ ही देर में दर्बार का माहुल बड़ा अजीब हो गया, सारे लोग इदर उदर दोड रहे थे राजा अपने सियासन पर बैठा, ये सब देख रहा था, और राजा को बड़ा ही आनंद आ रहा था अचानक एक छोटा सा बच्चा, बेड से निकल कर आया, और राजा की ओर आने लगा राजा उसे देख कुछ समझ नहीं पाया, और इतने में वो बच्चा, राजा के नजदेक आया, और उसने राजा को हाथ लगा दिया अब राजा उसका हो चुका था, तो इस तरह राजा की हर चीज, उसकी हो गई इसी तरह जैसे राजा ने जनता को मौका दिया, वैसे ही हमारा इस्वर हमें रोजाना मौका देता है, कुछ पाने का लेकिन हम नादान है, और इस्वर की बनाई वी चीजों को पाने में अपने पूरी सक्ति लगा देते है किसी को गाड़ी चाहिए, तो किसी को बंगला, किसी को पैसा, तो किसी को सान सोकत रोज भगवान से प्राथना में भी भगवान की ही चीजे मांगते है जो लोग सत्य को जान लेते है वो भगवान की चीजे नहीं बलकि भगवान को ही प्राप्त करने की कोशिस करते है भगवान को पा लिया तो उस मालिक की हर चीज आपकी ही हो जाएगी तो फिर क्यों मुर्खों की तरह दिन रात उसकी बनाई चीजों को पाने में अपना किम्ति समय घुआते हो सीख उस इस्वर की स्तूति करो उसे पाने की कोशिस करो फिर उसकी हर चीज आपकी हो जाएगी धन्यवाद झाल